Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं ब्रिटिश पोइट Wilfred Owen की लिखी poem Strange Meeting. Wilfred Owen First World War के एक सैनिक थे और ये उन्होंने 1918 में जब वो वेस्टर्न फ्रंट पे काम कर रहे थे, वहाँ अपनी सेवाएं दे रहे थे, उसी समय लिखी थी। हालांकि ये पोएम उनकी डेथ के बाद 1919 के बाद में पब्लिश हुई। इस पोएम का स्पीकर भी एक सोल्जर है और वो डिसेंडेंट है हेल का। फिर उसे एक सोल्जर मिलता है अपोजिंग आर्मी का और पोएम के एंड में हमें रिवील होता है कि स्पीकर वही था जिसने उसे मारा था। स्पीकर ने उस सोल्जर को मारा था। ये पोएम बड़ी पैसिमिस्टिक है, निराशावादी है। ये हमें ये सजेस्ट करती है कि इंसान कभी रुकने वाले नहीं हैं, वॉर ऐसे ही चलती रहेगी और वायलेंस जो है वो कभी नहीं रुकेगी। आइए अब इसको लाइन बाय लाइन समझते हैं हम लोग। सो फर्स्ट लाइन है, it seemed that out of battle I escaped down some profound dull tunnel. ऐसा लगता है कि मैं बैटल से बच के एक गहरी अंधेरी सुरंग में आया हूँ, टनल में आया हूँ। Long since scooped through granites which titanic wars had groined. एक ऐसी टनल जिसको ग्रेनाइट बेडरॉक में कार्व किया गया है। ग्रेनाइट यानी पत्थर, उसमें नक्काशी करके बनाया गया है। हम्म, कुछ पुराने युद्ध हुए होंगे पास्ट में, तब इसे बनाया गया होगा। Yet also there encumbered, encumbered sleepers groaned. Tunnel में भी मुझे लोग मिले दर्द से तड़पते हुए और कहरा कराहते हुए। Too fast in thought or death to be bestirred. या तो ऐसे लोग थे जो बहुत ही गहरी नींद में थे, या फिर ऐसे थे जो मर चुके थे। Then I probed them, one sprang up and stared. फिर मैंने एक को पोक किया तो उनमें से एक जने ने जंप किया और मेरे को घूरा। With piteous recognition in fixed eyes, उसने मुझे पहचाना और उसने मुझ पर भी दया दिखाई। पिटी मतलब किसी पे दया दिखाना।
Lifting distressful hands as if to bless, उसने दुख से अपना हाथ उठाया जैसे कि कोई वो मुझे आशीर्वाद देने वाला हो। And by his smile I knew that sullen hall, by his dead smile I knew we stood in hell. और उसकी जो बेजान मुस्कुराहट थी उस डार्क हॉल में, उससे मुझे ऐसा ही लगा कि हम नर्क में आ चुके हैं। With a thousand fears that vision's face was grained, yet no blood reached there from the upper ground. आपको उसके फेस पर डर दिख सकता था, हालाँकि जो ऊपर लड़ाई चल रही है वहाँ से कोई ब्लड या वायलेंस नीचे नहीं आया उस हॉल में जहाँ हम खड़े हैं। And no guns thumped or down the flues made moan. यहाँ पे आपको गोलियों की गड़गड़ाहट भी नहीं सुन रही। गन्स ने अभी तक इस हॉल को चिमनी नहीं बनाया है। Strange friend, I said, here is no cause to mourn. अजीब विचित्र दोस्त, मैंने कहा कि तुम्हें यहाँ दुखी होने की या मातम करने की ज़रूरत नहीं है। नन, सेड द अदर, नहीं है। Save the undone years, the hopelessness. उसने कहा कि हाँ नहीं है, पर मैं इसलिए दुखी हूँ क्योंकि इतने साल मैंने मिस कर दिए हैं और अब आशा की कोई किरण नहीं है। Whatever hope is yours was my life also. तुम्हें जो भी आशाएँ हैं वैसी मुझे भी थी मेरी ज़िंदगी में। I went hunting wild after the wildest beauty in the world. मैं भी दुनिया में सबसे खूबसूरत चीज़ ढूंढ रहा था और तभी मैंने खुद को यहाँ पे फंसा लिया। Which lies not calm in eyes or braided hair. मैं यहाँ पे फिजिकल ब्यूटी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उस खूबसूरती की बात नहीं कर रहा हूँ जो आँखों में है या गुंथी हुई चोटियों में है। But mocks the steady running of the hour. खूबसूरती तो समय का मजाक उड़ाती है क्योंकि समय गुजर जाता है। And if it grieves, grieves richlier than here. और अगर खूबसूरती भी उदास है तो उदासी इतनी ज़्यादा रिच है, वो इतनी ज़्यादा रिच है जितनी की सैडनेस तुम्हें यहाँ नीचे मिलेगी। For by my glee might many men have laughed.
अगर मैं मरा नहीं होता तो मेरी खुशी ने और लोगों को भी खुश किया होता। And of my weeping something had been left which must die now. और अब मेरी उदासी में भी कुछ है जो पीछे छूट गया है, कुछ है कि मैं यहाँ सरवाइव नहीं कर सकता। I mean the truth untold, the pity of war, the pity war distilled. मैं खुद की सच्चाई की बात कर रहा हूँ, सच्चाई जिसके बारे में कोई बात नहीं करता, इस युद्ध का horror. Now man will go content with what we spoiled. मुझे मौका ही नहीं मिला लोगों को ये बताने का कि कितना भयानक युद्ध है ये। तो क्योंकि मुझे मौका नहीं मिला तो लोग खुश होंगे उन डिस्ट्रक्टिव चीज़ों से जो हमारी आर्मी ने करी हैं। और discontent boil bloody and be spilled, या फिर वो नाखुश होंगे, वो गुस्सा होंगे, वो लड़ते रहेंगे, एक दूसरे को मारते रहेंगे। They will be swift with swiftness of the tigress. वो उतने ही तेज़ होंगे जितने कि बाघ होता है, बाघिन होती है। None will break ranks though nations track from progress. कोई नहीं बोलेगा या डिसएग्री होगा, अपने गवर्नमेंट के खिलाफ होगा, भले ही वो सरकारें सोसाइटी को प्रोग्रेस से दूर ले जा रही हैं। Courage was mine and I had mystery, wisdom was mine and I had mastery. मेरे अंदर हिम्मत थी और मिस्ट्री थी, मेरे पास बुद्धिमानी थी और मैं मास्टर था, मैं एक्सपर्ट था। To miss the march of this retreating world into vain citadels that are not walled. अब मुझे नहीं देखना पड़ेगा इस दुनिया को जो पिछड़ रही है, पीछे जा रही है, मार्च कर रही है शहरों में फुलिशली, उनमें कोई फोर्टिफिकेशन नहीं है, यानी कोई दीवारें नहीं है। Then when much blood had clogged their chariot wheels, I would go up and wash them from sweet wells.
अगर उनके जो आर्मर्ड व्हीकल हैं वो खून से जाम हो गए हैं तो मैं जाके उन्हें धो दूँगा पानी से, उन शुद्ध कुओं के पानी से। Even with truths that lie too deep for taint मैं उन्हें सच्चाइयों से भी धो दूँगा। ऐसे झूठ हैं उनके पास जो इतने गहरे हैं कि अब उन पर रंग भी नहीं लगता। I would have poured my spirit without stint but not through wounds not on the cess of war मैं कुछ भी करूँगा मदद करने के लिए, बस युद्ध नहीं करूँगा। अब मैं इस भयानक वॉर में और पार्टिसिपेट नहीं करूँगा। Foreheads of man have bled where no wounds were युद्ध में जो लोग फिजिकली हर्ट नहीं हुए, उन्होंने भी मेंटल ट्रॉमा तो सहा है। I am the enemy you killed my friend मैं एनिमी सोल्जर हूँ जिसे तुमने मारा है मेरे दोस्त। I knew you in this dark for so you frowned yesterday through me as you jabbed and killed me मैं तुम्हें अंधेरे में भी पहचान सकता हूँ, तुम फ्राउन करते हो, त्योरियाँ चढ़ाते हो। जब तुमने मुझे देखा था, तब तुमने त्योरियाँ चढ़ाई थी। बिल्कुल उसी प्रकार जैसी तुमने कल भी त्योरियाँ चढ़ाई थी जब तुमने मुझे मारा था अपने हथियार से। But my hands were loath and cold sleep now मैंने तुम्हें दूर करने की कोशिश की थी, बचने की कोशिश की थी, पर मेरे हाथ बड़े स्लो थे। चलो अब आराम करें। इसी के साथ ये पोएम फिनिश हो जाती है। इसकी थीम क्या है? The horrors of war और रिकन्सिलिएशन एंड सॉलिडरिटी। रिकन्सिलिएशन यानी पुनर्मिलन, यही एंटीडोट होगी हॉरर ऑफ वॉर के लिए। कई सिंबल्स का प्रयोग हुआ है इसमें, जैसे टनल है, तो यहाँ पे ये टनल कोई एक्चुअल जगह नहीं है, एक्चुअल में हेल बताया गया है, तो ये एक Strange Meeting है। फिर वो ये भी कहता है कि गॉड ने ये टनल नहीं बनाई थी, वॉर्स ने इसको ऐसा बनाया कट करके।
पोइटिक डिवाइसेस इसमें बहुत सारे थे, जैसे एंड स्टॉप्ड लाइन, काफ़ी सारी लाइंस के लास्ट में फुल स्टॉप आते हैं या सेमी कॉलन आता है, इसे हम कहते हैं एंड स्टॉप्ड लाइन। बाकी एंजैम्बमेंट, कैशुरा, कई चीज़ों का यूज़ है इसमें। टोटल इसमें फोर स्टेंजा है, जिसमें से सबसे बड़ा थर्ड स्टेंजा है। मीटर की बात करें तो इसको आयम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया है। राइम स्कीम है A A B B C C D D E E and so on. इनको हीरोइक कपलेट्स में लिखा गया है, दो दो लाइन के दोहे हैं। स्पीकर की बात करें तो वो एक डेड सोल्जर है और वो नर्क में जाकर अपने दुश्मन से मिला है जिसने उसे एक दिन पहले मारा था। सेटिंग इसकी एक डार्क टनल है। I hope आपको ये पोएम समझ में आ गई होगी। यदि चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दो, मुझे बताओ और कौन से टॉपिक्स के वीडियो चाहते हो। लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो ये चैनल तुम्हारे लिए बहुत काम का है, इसकी प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करना। Thank you so much, all the best for your exams.